सबी दर्शकों का हार्दी का भी नंदन और रिकी हीलिंग आसान है असरदार है आनद में है मैं आपका स्वागत है मैं सब का धन्यवाद करना चाहूँगा जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं और जो चैनल से असोसियेटेड हैं पांच हजार से जादा लोग इसके साथ जुड़ गए हैं और हम चाहते हैं कि ये आप आप बाकी सब के साथ बाटे केवल रिकी हीलिंग नहीं हम आगे जाके ध्यान, डाउजिंग, सबकॉंशियस, माइंड, एनलपी इन सब की भी बाते करेंगे आपको जो विदिय अच्छी लगती है आप अपना के और जो हमारे देश की विदिया हैं उन सब को अपना के अपने जीवन को और अच्छा बनाएं यह विडियो हम हफ़ते में एक बार करेंगे जिसमें हम पूरे हफ़ते में जो questions हैं उसमें से कुछ questions लेंगे और question answers के form में हम सब के साथ बाटना चाहेंगे कि queries क्या थी और उनके हमारी तरफ से क्या suggestions हैं जिससे सब का फायता हो सकता है तो witness day को एक बार हम यह question answer का वीडियो करेंगे इसको शुरू करने का एक और कारण भी है कि जो हमने level 1 में online attunement की प्रक्रियाब शुरू करी है और level 2 की भी अभी कुछ दिन में शुरू करेंगे इनके वीडियो में जो भी question है आप उनके नीचे comment में टाल दे अगर हम उसी समय answer कर सकते हैं तो हम उसमें कर देंगे नहीं तो हफ़ते में एक बार हम इसको यहां पर cover करेंगे ताकि सब के लिए ये एक ग्यान का source बन जाए अब पिछले हफ़ते में से हम कुछ questions लेते हैं सबसे पहला questions है कि question है कि sir रेकी के side effect भी होते हैं काफी ने video भी बनाया है हमने भी काफी articles पड़े हैं काफी जगे लोग बोलते हैं कि रेकी के side effect होते हैं कभी पेट खराब हो जाता है कभी लोगों को जुखाम हो जाता है या अट्यून्मेंट के बाद लोगों को कुछ-कुछ शारीरिक परिशानिया होती है यह सब रेकी के side effect नहीं है यह body का एक natural balancing procedure है रेकी healing या कोई भी healing जैसे ध्यान की पद्दिती है उसमें आप अपना आभा मंडल बहुत अच्छा कर लेते हैं ध्यान में भी यह परक्रिया आप धीरे धीरे करते हैं लेकिन अगर आपका आभा मंडल बहुत अच्छा हो जाए और आपकी शारीर में वो शम्ता नहीं है कि उस बहुत अच्छे आभा मंडल में या एकदम से बढ़े वे flow को वो handle कर पाए तो आपको शारीरिक परेशानिया इसे लगती हैं क्योंकि उस समय शरीर अपने को balance कर रहा होता है उस flow के according सक्षम बनाने के लिए अब आप natural balancing में example लें कि अगर बुखार होता है तो जब शरीर में किटानू होते हैं तो ताप भड़ता है और वो एक natural तरीके से उस किटानू को मारता है और body balance होके एक अच्छी स्थिति में आ जाती है उसी तरह से आभा मंडल में जब रेकी healing करने से या meditation करने से बहुत तेज प्रभाह होता है तो कभी-कभी हलका दर्द होता है कभी किसी को itching होती है कभी-कभी एकदम से जटके से लगते हैं कि शरीर में एकदम से जटका लगा फिटीक हो गया यह सब अनुभूतियां होती ह जब आप गहरे ध्यान में होते हैं यहा सब अनुभूतियां रेकी healing में भी होती है क्योंकि आप एक ध्यान पे based methodology को अपना रहे हैं कभी-कभी जब यह थोड़ा ज़्यादा होती है जब आभा मंडल में ज़्यादा अवरोध थे, flow, कम था जब वो एकदम से ठीक होता है त तो नया अच्छा flow है उसके according balance हो जाए तो यह जित्ती भी प्रक्रियाएं हैं आप इन्हें side effect का नाम न दें यह body का एक natural balance करने का तरीका है अगर आप याद करें जो हमने history पड़ी थी रिल्की healing की डॉक्टर उसुई ने जब 21 दिन की meditation करी थी उसके बाद उन्हें suddenly energy receive तो वो बेहोश हो गए थे धीरे धीरे जब उनकी शरीर की इस्तिती ठीक हुई उनके मन की इस्तिती ठीक हुई जो उस flow के according थी जो नया flow था तो वो उठे और एकदम अच्छी energy में थे पहले से भी अच्छी तो इसी तरह से रेकी healing करने से जब भी body ऐसी balancing करती है तो उसके बात जो last में balance result होता है वो पहले से अच्छा होता है तो जो हम रेकी के side effect बोल रहे हैं ये एक natural balancing procedure है side effect अगर हम कुछ बोलते हैं तो वो तब बोलना चाहिए जब किसी चीज़ से कुछ खराब हो यहाँ पर कुछ अच्छा ही हो रहा है जब भी इस तरह की आपको इचीज फ continue करें जिसकी आप healing कर रहे हैं उनको भी आप सलावने की आप इसे continue करिए धीरे धीरे बोडी अपने आप एक अच्छे balance में आ जाएगी आँखों को लेकर काफी queries आई हैं कि क्या हम आँखे ठीक कर सकते हैं तो हम इसे किस तरह से रेकी healing में सम्मेल करें कि हमारी आँखे अच्छी हो जाए तो सबसे पहले तो रेकी healing में सबसे simple procedure तो वही है जो हम 24 part healing में करते हैं कि आप अपनी आँखों के ऊपर हाथ रखकर healing कर यह तो सबसे simple तरीका हो गया इसके अलावा आप आगया चकर पर healing करें और साथ-साथ कुछ exercises अपनाएं जो कि simple सी योकिक exercises होती हैं जिसमें आप अंगुठा आके ले जाकर तरह तक की तरह आगे पीछे लाते हैं फिर side में ले जाते हैं और पूरा horizon तक आप पूरी गर्दन गुमा के अपने अंगुटे पर focus करके अच्छी तरह देखते हैं अपनी आखों को clockwise, anti-clockwise में गुमाएं अगर आप यह exercise regularly करते हैं तो आपकी आखे या तो जहां पर थी वहां से और खराब नहीं होती या खराब है तो थोड़ी अच्छी भी हो जाती हैं हम आपको अपना personal example बताएंगे हमने बहुत जादा पार के लिए तो नहीं लेकिन हमारा माइनस 0.25 पार का चश्मा लगा था जिसे हमने रेकी healing और यही तरह तक की exercise करके दीरे दीरे अपने आप ठीक कर लिया और अब हम वापस बिलकुल उसी तरह से देख पाते हैं जैसे हम पहले देखते थे इसमें कुछ आजकल भ्रहम भी जुड़े हैं कि आखें जादा देर तक काम करने से खराब हो जाती हैं अगर हम कंप्यूटर पे बहुत देर तक काम कर रहे हैं तो आखें खराब हो जाती हैं जरूर हानिकारक चीज़े हैं लेकिन अगर हम मन में लेकर चैने कि इससे आखें होने में समय लगेगा तो आपको अपने को इस तरह से कंडिशन करना है कि यह शरीर अपने आपको healthy state में रख सकता है मेरे को divine power receive होती है जो मैं हर जगे अपनी आखों से भी भेजती हूँ या भेजता हूँ एक तरीका होता है रेकी healing में जिसे ग्योशी हो बोलते हैं यानि कि आखों से healing भेजना ये level 1 के 5 वीडियो में आएगा जहां पर हम Japanese term cover कर रहे हैं तो इस तरह से जब आप healing करते हैं तो आप अपने आखों की भी continuous healing कर रहे होते हैं क्योंकि आपकी जो कामना है कि ब्रह्मार से ऊठ जा रही है हम तक आ रही है और आखों से होकर हर जगे जा रही है जब आप इस तरह से लगातार healing करते हैं तो धीरे धीरे आपकी आखों पर भी अच्छा असर होने लगता है अगर आप प्राणायाम में विश्वास रखते हैं या आप प्राक्टिस करना चाहते हैं तो आप अनलोंग विलोंग कपाल भाती और भ्रामरी प्राणायाम जरूर करें कपाल भाती प्रानायाम करने के बाद जरूर याद रखें कि आप बहाई ये प्रानायाम जरूर करें आपको ये सब करने से बहुत अच्छा लाब होगा प्राणायामिक energy healing का यी तरीका है ये हमारे देश की विदी है योग की विदी है और बहुत ही अच्छी विदी है इससे बहुत जल्दी असर होता है अगर आप देखेंगे कि आपकी आँख अगर बहुत जल्दी ठीक मतलब चश्मा उतर नहीं रहा है तो कम से कम और उक्तेवे सूरज को रोशनी को देखें, उक्तेवे मतलब की जो बिल्कुल सनराइज हो रहा है उसके 10-15 मिनिट बात तक जैसी तोड़ा उपर आ जाए तेज नहीं, बिल्कुल जो औरेंज कलर का सूरज उपर आता है, उस कलर में आप सूरज को देखें, तो आँखों की के स्वस्त रखी हैं, एक अगला सवाल आभा मंडल को लेकर था, जिसमें ये बोला किया था कि मैंने अंगुठे की औरा आपने बताई उसके अनुचार देखा, थोड़ी प्राक्टिस से अंगुठे के चारो और एक चमकिला सफेद दिखा, आपसे यह जानना है कि जब मैं अपनी औरा मिरर में देखती हूँ, तब मेरे हेड के चारो और तरफ एक सफेद घेरा दिखता है, थोड़ी देर में यह सफेद परचाई बनकर उपर उठता है, यह क्या है प्लीज बताएं, यह एक इंट्यूटिव तरीका है, हम अपने लिए कुछ गाइडेंस पाना चा तरफ उपर जाने लगा, इस तरह की अनुभूती, क्रिस्टल बॉल गेजिंग में या पानी में इस तरह की गतिविधी करते हुए होती है, इसको स्क्राइंग भी बोलते हैं, आप अगर ऑनलाइन सर्च करेंगे, स्क्राइंग एक टर्म है, जिसमें शीशे में देखकर, प आपको एक guidance मिल रही थी, कि जो आपका आभा मंडल है, वो एक अच्छी स्तिती में है, जादा तर स्क्राइंग में या क्रिस्टल बॉल गेजिंग में इस तरह के सबको अपने अलग-अलग तरीके से दिखते हैं, किसी को alphabet दिखते हैं, किसी को बादल दिखते हैं, किसी को आभा मंडल परचाई की तरह दिखता है, जैसे आपको दिखाता, और इस activity में, जब आभा मंडल इस तरह से आपको परचाई की तरह ऊपर जाता हुआ दिख रहा है, यानि कि एक positive sign है, तो आपका आभा मंडल एक अच्छी स्तिती में है, आप इसे अच्छा बना कर रखिए और जादा आप अपनी intuitive capabilities की search करिए, आप पढ़िए कि crystal ball gazing किस तरह से होती है, इस crime किस तरह से होती है, आप और कोशिश करिए, आप अपने आप ही इसको सीख पाएंगे जब आप इत्तियसानी से अपने आभा मंडल को इस तरह से आप visualize कर पा रहे हैं, एक और सवाल है, ज 11.42 से 12 बजे तक होता है और फिर नील नहीं आती है, और यह करीप पिछले 20 साल से हो रहा है, हमारे आसपास आपको काफी ऐसी चीजी मिलेंगी जो हम medical science में explain नहीं कर बाते हैं, या हम खुद भी नहीं समझ पाते हैं, अब इसका reason medical science में भी हो सकता है, इसका reason आपके आभा म देता हूं कि reason कुछ भी हो आप ये करके देखिए, आपको जरूर इसमें मदद मिलेगी और आप एक अच्छी नीन सो पाएंगे, सबसे पहले तो ये कि आप शमा प्रार्तना पढ़िए, दिन में तीन बार पूरे ब्रह्मान के लिए, आप चाहें तो www.betterall.net पे जाएं औ अगर हमारे उपर कहीं से कोई उर्जा आ रही है, जो हमारे लिए favorable नहीं है, तो वह समाप्थ हो जाती है, यानि कि उसका प्रवा हमारे उपर नहीं आता है, या हमारे से कहीं उर्जा जा रही है, जो हमारे लिए अच्छी नहीं है, उसका भी प्रवा समाप्थ हो जाता है, यानि कि जिसे negative energy courts बोलते हैं ये अपने आप dissolve हो जाती हैं तो आप ये शमा प्रात्ना पर जरूर जोर दें और यह सोचके करें कि जो भी उर्जा है जिसकी वज़े से मुझे ये लगातार परिशानी हो रही थी उस उर्जा से मैं शमा मांगती हूं उसको शमा भी करती हूं औ और इन चीजों को अपने से दूर रखते हैं अब healing करते हुए आप याद रखें कि जब इस तरह की issue होते हैं तो जादातर मुलाधार चक्र पे प्रभा में कुछ कमी होती है या कहीं पे कुछ अवरोध होते हैं तो अपने मुलाधार चक्र को रोज अच्छी तरह से heal करें जो प्रभा है आप इस तरह से करें कि कामना करें कि आपके उपर सहस्तार चक्र से आ रहा है सारे चक्रों से होते हुए मुलाधार चक्र से बड़ी तेजी से नीचे ground की तरफ जा रहा है और जब आप ये कामना करें या visualize करें कि आपके कमर से नीचे वो बड़ी तेजी से ज कारात्म उर्जा ड्रेन हो रही है यह आप regular visualization का तरीका बनाए जब आप सोने जाते हैं उससे पहले आप अपने अपर और लोवर चक्रास की balancing के लिए आप सेहे की का इस्तेमाल करें जो की balancing symbol है आप अपने उपर सेहे की draw करें इस कामना से कि मेरे सारे चक्र पूरी तरह balance रहें, मेरे जो circulatory system है, nervous system है जो मेरे physical body है, जो मेरे को सारे feed दे रहे हैं, सब अच्छी तरह काम करें, मेरा पूरा शरीर अच्छी तरह काम करें, और सोते सोते, सोने से पहले आप अपने उपर symbol बनाईए और आप उने वहाँ पर इस कामना से बनाईए, कि मैं यहाँ पर इनको establish कर रही हूँ, पूरी रात के लिए आपने जैसे अपने उपर symbol बनाया आप उसको बिल्कुल अपने उपर बना कर, आप establish कर लीजे, कि मैंने यहाँ पर symbol बना दिया, आप यहें मिरे उपर रात भर रहेगा मिरे को अच्छी उर्जा देता रहेगा शुद्धी करंट भी होता रहेगा, बैलंसिंग भी होती रहेगी और उरजानवी करंट भी होता रहेगा और यही चीज़ आप सुभ्योट के करें, कि आप उन symbol को जो भी आपने ड्रॉ। करें थे, आप उन सब का धन्यवाद करें कि रात भर आपने मिरे को अच्छी उर्जा में रखा सोने से पहले, आप हमेशा अपने मन में सोचें, कि हे इश्वर तेरा धन्यवाद तुने मुझे बहुत अच्छा जीवन दिया है और आप मिरे को लगातार ये उरजा देते रहे और रात भर मिरे को उरजानवित करते रहे है कि मैं बहुत अच्छी नीन सो हूँ मेरा शरीर बहुत अच्छी तरह से रहे मैं बिलकुल स्वस्त रहूँ आप ये सोच कर सोईए और सुबह उठकर इश्वर का धनेवाद करें आप कुछ दिन ये करके देखिए आपको इसमें जरूर फायदा होगा जो पानी आप पीते हैं सबसे पहला उठकर जो सुबह ग्लास पानी का पीते हैं या सोने से पहले पीते हैं आप उसमें यह उर्जा दीजिए आप चाहे र शांत स्वस्थिती में पूरे टाइम रहता है आप इस तरह से अपनी हीलिंग करेंगे तो आपको जरूर कुछ न कुछ फायदा होगा अगर आप डीपली चेक करना चाहते हैं तो आप जरूर या तो हमारे आफिस आ जाएं या आप हमें फोन कर लें तो हम इसको और कि किसी की शराब शुड़वानी हो तो विश बॉक्स में क्या लिखा जाए अगर आप अफर्मेशन का विडियो याद करें तो आप उसमें केवल इतना लिखें कि जो भी है वो केवल अच्छी स्वस्थ चीजों का सेवन करते हैं यानि कि वो केवल अच्छी चीज़े खात हैं उनकी आदते अच्छी हैं वो समाजिक रूप से अपने शारेरिक रूप से अपने परिवारिक रूप से उनके खुद की अच्छे के लिए जो भी चीज़े हैं वो सब वो करते हैं आप इस तरह से अफर्मिशन लेकर उनकी हीलिंग करिए और जब भी आप किसी की हीलिं इन चीजों के लिए करना चाहते हैं तो आप याद रखें कि मणीपूर चक्र पे जो कि हमारी विलपार का शेत्र है और अनाहज चक्र जो कि हमारे इमोशन का शेत्र है क्योंकि जब भी कोई ऐसी चीज़े छोड़ने लगता है तो इमोशनी बड़ा डिस्टर्ब होता है फिर उनकी तरफ निचता है तो आप उनके विलपार पे और अनाहज चक्र पे साथ में आग्या चक्र पे इन तीन चक्रों पर जरूर हीलिंग करें ताकि उनको एक सपोर्ट मिल सके अब जिसको इस तहकी कोई दलत लगी है आपको उसके साथ सानबूती का काई बार हम उन पर बड़ा गुसा करते हैं कि ये बड़े समाज के लिए बहुत ही गंदे लोग है पर अगर आप ध्यान से देखे तो काई बार उनको हेल्प की जरूरत होती है वो इस तिथी में होते हैं कि उनको आपकी सानबूती की जरूरत है और वो शायद उससे बाहर निकल पाएं तो आप इन चीजों को सानबूती का मतलब ये नहीं है कि आप प्रोथ साहन देने लगें आप उनके साथ सानबूती रखें और उनकी हीलिंग करें है कि हम आपको जॉइन करना चाहते है हमारा ओफिस डेली में है द्वारका में आप जब भी चाहें हमारे ओफिस में आ सकते हैं आने से पहले आप फोन ज़रूर कर लें कि हम उस समय फ्री है ये नहीं दूसरी बात हमने अनलाइन अट्यूनमेंट का अब तरीका शुरू कर दिया है वेबसाइट पे एक अनलाइन का पेज है हमारा पे पूरी हमने प्रक्रिया लिखी है आप उसको पढ़कर देख सकते हैं कि आप किस तरह से ऑनलाइन भी अब रेकी हमसे सीख सकते हैं वैसे तो हम सजेस्ट करेंगे कि आपके शहर में अगर कोई आपको सिखा सकता है खासकर अट्यूनमेंट लेने की जो प्रक्रिया है अगर आप परसनली तो जादा अच्छा है अगर आपने रेकी हीलिंग सीखी हुई है अट्यूनमेंट पहले ले रखा है तो आप जरूर इन वीडियोस को देखें इनका फायदा उठाएं और बहुत अच्छी तरह से हीलिंग करें अगर आपके पास और कोई तरीका नहीं है आप किसी दूरदाद के शेतर में रहते हैं आप रेकी मास्टर के पास नहीं जा सकते हैं तो आप जरूर हमें संपर्ख करें और हम इस ऑनलाइन अट्यूनमेंट के तरीके को आगे बढ़ाएंगे अगला वीडियो जो हम अपलोड करेंगे वो रेकी लेवल वन का पार्ट फाइब का होगा और उसके बाद हम अट्यूनमेंट की प्रक्रिया का वीडियो अपलोड करेंगे शायद कल यह पर्सों में तो आपको उससे बाकी की जानकारी भी मिल जाएगी तो आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद आशा है कि इस तरह के question answer के वीडियो आपका जरूर फायदा करेंगे आप अपने question वीडियो के comment में लिख कर आप छोड़ें हमें जब भी समय मिलेगा हम उसमें answer करेंगे नहीं तो हम इस तरह से question answer वीडियो में उनको ले लेंगे ताकि सब का फायदा हो पाए बहुत बहुत धन्यवाद